और दरशट हमारी साथ है। डॉक्त जे शर्मा ने हमें कॉल किया है। शर्मा ची सवाल कर सकते हैं आप। जी डॉक्श mend मेरी ये प्रच्म है कि मुहें हमेशा बोटी पेन रहते है। हमेशा बोटी में दर्द रहता है। जी और जैसे गुटनों में उसमें भी प्रॉब्डम रहती है, इलाज भी बहुत अच्छा करवा है, एज बता दीजे अपनी, मेरी थर्टी नाइन भी एज है, बहुत कम उमर में आपको परिशानी शुरू हुई, अच्छा दिखे जरा सा सयम रखना, युनानी एक ऐसा इला और ने आट दिन दभा कहाई हो, कोई फैदा नहीं हुआ, तो आपको दो-तीन महिने इलाज करना है, यह याद रखें और आट-दज दिन कुछ शिकायत ना करें, चाहे आपको पहले इंपाइदा हो जाए, किसी किसी को पहले भी फैदा शुरू हो जाए ता लेकिन मैं कहता है तो दो तीन चार महीने खाएं या फिर कैपसुल टी केर टी फोड टाइगर सुबह शाम पानी के साथ दूद के साथ जूस के साथ जैसे आपके हालात हैं आप लिया ले लिए लेकिन आट दस दिन सवर करना मुझे से कुछ मत कहना आप एक महीने खाएंगे फिर उसके बाद आप कुछ कहने लायक नहीं रहेंगे क्योंकि आपको इतना फायदा हो सकता है जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया और साथ ही आपने तमाम दर्शों के लिए ये भी बता दें कि यूनानी पदिती की जो दवाएं हैं थोड़ा सा समय लेती हैं लेकिन बिमा दूसरे हैं कानों से बहुत कम सुनाइजेता है और पेट भी जो एगा खराब रहता है तो ये चार पार पांच बार फ्रेश डाना बड़ता ता फ्रेश ओमर कितनी है आपके खाऊं में 73 73 जी अच्छा देखी ये मैं आप से कहना चाहूंगा कि आपके घर में अगर ऐसा व दूसरा ये कि आपके तीनों रोग एक ही दवा से ठीक हो सकते और वो दवा समझ लीजे क्या है और खुब गवर से समझ लीजे गल्टी मत करना पांच सो ग्राम आप लीजे मेथी का दाना मेथी का दाना पांच सो ग्राम इसको पौडर बनाएं घर पर और इसे अलग रखे और सो ग्राम या दो सो ग्राम आप गौन सिया खरीड लें काला गौन को कहते हैं गौन सिया और इसको पौडर करके अलग रख लें ठीक है सुबह को नाश्टा करें एक चमच मेथी पौडर और ये दो चुटकी इसमें गौन सिया का पौडर मिला के खालिया करें ये अलग लगी रखे यह आदा गिराम समझ लें कौन सिया खालिया करें इससे जादा नहीं खा सकते हैं बहुत तेज होता है यह सुबा और रात को ऐसा करना शुरू करें और यह सौ दो सो गिराम गौन सिया खतम होने से पहले आपका तीनों रोगों का इलाज मुम्किन है जी एक और द जैतुन का सिर्का तो हमें लेवर सिया पर नहीं होगा ताम चीक जैतुन का सिर्का बड़े दुकानदार रखते हैं जो हिंदुस्तान के बड़े दुकानदार हैं वो रखते हैं या पिर कहीं भी नहीं मिले तो हमारे हैर प्राइन नंबर से भी आप मदद मांग सकते हैं कह मिलेगा कितने का मिलेगा कैसे मिलेगा आपकी हमारी सेवा भी ले सकते हैं आप इस बारे में और लेकिन मिल जाएगा मुश्किल से मिलता है बहुत दिमांड होती है इसकी बड़े दुकानदारों के पास मिलेगा या हमारी हेल प्लाइन नमर से मदद ले सकते हैं जैसे कि लग ओम प्रकाश जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनकी परिशानी क्या है, किस तरह की बेमारी से वो जूज रही हैं, आईए जान लेते हैं, ओम प्रकाश जी बताइए. आज़रों मेरे बच्चे लोगे, जी, शेसा साल जाए वो फिसाब हो जाता है, अब परिशाब करता है, ठीक है, अच्छे दिए कुछ बच्चे, कुछ पर्सेंट बच्चे बच्चे बिस तरह पिशाब करते हैं, और इसमें टाइम बहुत लगता है, आपको मैं दो चीजे ब अखरोट लें और छिलावा ना लें, अखरोट लीजे आप बंद अखरोट और अपने हाथ से तोड़के रोज़ाना, दो अखरोट और दस किश्मिश बच्चे को रोज किलाया करिए, रात को सोते समय, या फिर माजून अखरोट प्राश आती है, एक दवा माजून अखरो आपको थोड़ा देहरिये रखना पड़ेगा, जी, अमूमन कितनी उम्रत तक ऐसे बच्चे होते हैं, जो की बिस्तर गीला करते हैं, जीरो पाइंट, फाइफ जीरो परसेंट बच्चे हैं, ऐसे जो साथ साल तक पिशाप करते हैं, जी, और 99 परसेंट बच्चे तो पिशा करते ही नहीं, जीरो पाइंट, 99 परसेंट बच्चे 14-15 साल तक भी पिशाप कर देते हैं, और उनकी परवरिष पर बात है, किस तरह से परवरिष की है, कभी-कभी परवरिष की गलती से भी पिशाप हो जाता है, जी, अगर बच्चा डर पोक हो, और मतलब आख तो खुल ग जेंडर का भी कोई फर्क होता है, कि ज्यादा तर बच्चे जो होती है, वो ज्यादा बिस्तरगीला करती है, या जो बच्चे होते हैं, वो ज्यादा गीला करते हैं, इस तरह का भी कुछ जेंडर की समस्या है, क्या इसमें? और में ज्यादा तर तो रफंद मच्ची बिस्ट्रगीला करते हैं बालक और लड़कियां में ये रोक बहुत कम पाये जाता है लेकिन बहुत कम पाये जाता है जे वाकिए में एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गए हैं उनसे हम बादचीत करते हैं चर्चा को जारी हलो नमस्कार जी नाम बताएं जी स्वागत है कारिक्र में सवाल कर सकते हैं आप सवाल करें पूछू जी जी पूछिए हलो सवाल करें प्रेश्म करें आप अपके पाओं में आपके पाओं में अप्रें कितनी हैं आपकी फिफ्टी फाइव और नसे फूल जाती है पैरों की नसे लेख तो तो ब्रें जी ए अर्ग कितनी हैं अपकी अपनों चीके मैं समझ गया देखिए अब मेहनत कुछ कम कर दीजे जब तक हिलाज चले वजन ने उठाएं और वेस्टन टॉयलेट का यूज करें वेस्टन टॉयलेट मतलब कुर्प्सी वाला और या तो कैपसूल टी केर टी फोट टाइगर वेस्टन टूरय भाला एख गारा और या चूस कि मुल जाता है तो सो ग्राम खरीद लें और 15 अगर चरबी के दूसे लेना आपके लिए फवादैमेंद हो सकता है जे हकीम साब ये बात कही जाती है कि नस अगर दव जाए तो उसे दुबारा से उसकी इस्तिती में लाना काफी मुश्किल हो जाता है थोड़ा इस विशे में बताएं आप हमें ये देखिए हमारी क्योंकि इस कदर नसे हैं जैसे आपको बताया था कि इतनी नसे हैं इनसान के जिसम में कि पूरी दुनिया पर लिप लिप पैटे जा सके हैं तो रगें ही रगें हैं और दिमाग तो पूरा रगों से ही बरावा है नसों से बरावा है तो ये सब दवी ही र तो नसों का काम तो दबना है, लेकिन आपने देखा हुगा कि कुछ लोग बैठते हैं तो उनके पैर सुन हो जाते हैं, तो कुछ लोग बैठते हैं तो उनके पैर सुननी होते हैं, वजह यह है कि नसों में ताकत नहीं होती, स्टैंट नहीं होती, और नसों को स्टैंट चाहि अगर आप बैठे हैं तो आपके थाइस की हिप की बहुत लाखों नसें दब रही हैं लेकिन आप नॉर्मल बैट के बात करते हैं आप किसी की नफ दब जाय तो उदो चिलाने लगएगा तो नसों में स्टैंट चाहिए तो स्टैंट देने वाली चीजे मैं अक्सर बताता है यह नसों को स्टैंट देता है मजबूती देता है और खून को पास होने देता है खून को पतला करता है ताके खून पतला होता है तो आसानी से कोई भी पानी हो या खून हो पतला होता है तो आसानी से बैठा है गाड़ा होता है तो मुश्किल से बैठा है तो नसों का काम द मेरे आंके नीचे जाइया हो गई है नहीं है आयव पुला-फुला है दवा खाई है तो पड़ गई है उसके लिए कोई दवा बताई है ज अगर दूसरी बात एक हमारे बाल बहुत ज़ते हैं दुछ तो फूला-फूला है लगे किसी को, कि दोनों आखों के नीचे फूला फूला आप कह रही है, तो अगर फूला फूला है, तो आप ब्लेट पेशर जरूर चेक कराएं, जिसके भी आख के नीचे फूला फूला हो, उसको ब्लेट पेशर की शिकायत हो सकती है, और अगर सिब जाईया हैं, जैसे आप करी हैं तो इसका इलाज बहुत असान है जाईयों का इलाज गी जो आपका गौन मौरिंगा सफेद आता है गौन मौरिंगा सफेद सफेद वाला लेना लाल मत दीजेगा लाल वाला नकली होता है गौन मौरिंगा सफेद आदा किराम ले और एक नारियल पानी मिलाकर रोज पी आपके ये परिशानी भी ठीक होना मुम्किन है एक और दर्शक है वेद प्रकाश शर्मा जी नहीं में कॉल किया है वेद जी अपना सवाल आप कर सकते हैं जी मैं दवाई मंगवाया था दरद के लिए खुमर, पीछ, जर्दन और कंदाओं में दरद आता है जी अमर कितनी है आपकी वेद प्रकाश जी? 69 यह जी पहरे तो यह बताईए कि आप एक महिने से दवा खा रहे हैं आपका दर्द बढ़ा था क्या? आपका दर्द बढ़ा था क्या? हाँ हाँ बढ़ा है अच्छा आपके पास यह वेस्टन ट्वाइलेट है यह ऐसा कुर्सी वाला? आप मेरी बात का जवाब दीजे है? है, है बहुत अच्छा, बहुत अच्छा अच्छा वो दवा चूट गई आपकी जो दर्द की दवा पहले खाते थे यह खाते हैं अबी? दर्द की दवा तो अभी चल रहा है, जो 100 क्राम पंगवाया था मैंने नहीं जो इंग्लिज दवा खाते थे वो अभी खाते हैं आप अंग्लेजी दवा नहीं खा रहा हूं आप ठीक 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 कभी ज़रुत पड़े तो वो भी ले सकते हैं और जिसने भी जो भी ये दवा इस्तमाल करता है उसको अंग्लेजी दवा की ज़रुत पड़े तो ले सकते हैं होता क्या है कि हम हमारी अंग्लेजी दवा छूट जाती है और उससे पिर छूट गई तो समझे लिए फाइदा है अगर आपने अंग्लेजी दवा नहीं खाई और यहीं खा रहे हैं तो हो सकता है बढ़ावा होदद ल लेकिर जितना भी आपने गौन लिया है यह खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है सबर ऐसी करें फाइदा है आपको अंग्लेजी दवा छूट चुट चुकी है आपकी और वो आपने सवाल किया कि आप उस सिरका ले सकते के नहीं अगर आपको जरूरत है तो आप ले सकते है